मोदी जी पेपर लीक के खिलाप कितने भी कानुन बनाएं, कितनी भी भाषन करें परिभाषा दिखाएं, पर जहां पेपर लीक होता है, वहां बीजेपी का कालेज आता है, बीजेपी के कारीपी करता आते हैं, बीजेपी के से निखले हुए प्रोफेसर और कुलपती सामने आते हैं, जहां घटना है घटती है, सारी संस्थाओं में, वह चाहे पीजेपी की बात हो, चाहे PSC की बात हो चाहे अभी ये नेट और नीट की बात हो सब जगे RSS और BJP से प्रभावित उनके कारीकरता के रूप में लोग बेठे हैं और फिर वहीं से पेपर लिक होता है नेता पकड़े जाते हैं पेपर लिक में तो BJP के अगर हर तरीके से BJP से प्रभावित पालित पोशित लोग इसके पीछे आते हैं, यहने BJP यह करवाती है, कानुन बनाने से क्या होगा, अपने लोगों को आप सबख नी सिखा सकते हो, हटा नी सकते हो, सजा नी दे सकते हो, आप इकी नियत में खोट हो, कानुन बना के देश को गुम्रा करना चाहते हैं क्या, धार में महिला के सान मारपीट हुई वीडियो भी आया है। कि वोट ले लिए दो दो बार ले लिए और उस पेसे पर हलक पर एक शब्द ने निकलता है अभी आज एक बारों की सुर्खिया है कि करोड़ों की गाड़ियां खरीदी जा रही है मंत्रियों के लिए थोड़े दिन पहले सुर्खिया थी कि मंत्रियों के बंगलों की करप्शन क्राइम और कर्ज से इनका चोली धामन का साथ है और दूसरी तरफ लाडली भेनाओं के पैसे नहीं दे रहे हैं यह महला विरोधी सरकार है मोहन सरकार अधने मुख्य मंत्री जी जब डीपियार बनी थी मेट्रो की वो कांग्रेश साशनकाल में बनी थी उसके बाद शिवराश सिंगी ने उसमे करीब तीन हजार करोड रुपे मेट्रो पे बढ़ा दिये आखिर ये बोच पढ़ा किस पे जनता पे पढ़ा फिर मेट्रो का समय सिमा चली गई इसके लिए दोशिकों ने आपी की सरकार है फिर अधिकारी बदलते हो और नए नियम नए कानून नई संभाव नाय ढूंडते है न अंदोर की मेट्रो में परीबरतन की बाते हो रही हैं इसका मतलब करफशन और कमिशन केसे वड़े उसकी बाते हो रही है तीन हजार करोड रुपए पहले बढ़ाय गये थे मेट्रों में डिपी आर से अलग अब यह पूरी कवायत उसके बजट को मेट्रों के बढ़ाना औ अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें